हेलो डियर स्टूडेंट्स, एक रिपोर्ट आई है say no to polythene bags, तो आज उसी को मैंने प्रिपेयर किया है। तो देखते हैं क्वेश्चन क्या था। With the help of the words given below write a report on say no to polythene bags in about 120 words. मैंने 120 वर्ड्स कर, कर दिया है कि ये जो आपको नीचे इनपुट मिले हैं इनकी मदद से आपको say no to polythene bags के ऊपर रिपोर्ट बनानी है। मतलब कहने का मतलब ये कि एक, ये एक अभियान है और जिसमें अभियान का नाम क्या है कि polythene bags को क्या कहना है, ना कहना है, यानी कि उनका यूज नहीं करना है। तो क्या-क्या हिंट है इसमें? Campaign in our locality, disastrous effect of polythene, यानी कि polythene के दुष्प्रभाव, चोक्स द सेवरेज सिस्टम, यानी कि जो निकास प्रणाली हमारी नालियां होती है वो किन की वजह से चोक हो जाती है, polythene की वजह से। To make the public aware of its harms, और लोगों को जागरूक करना इसके खतरे जो हैं उसके बारे में। To make locality polythene free zone, और, अ, हमारे इस, अ, जो हमारा स्थान है उसको polythene से मुक्त करना। तो सबसे ऊपर ये जो हमारा, अ, ये टाइटल दिया हुआ है say no to polythene bags, ये हम ले लेते हैं और बाईं तरफ, अ, डेट और स्थान आ जाएगा। आइए अब हम इसको समझते हैं। Last week the environmental club of our school initiated say no to polythene bag bags campaign in the school campus. कि पिछले, अ, सप्ताह जो एनवायरमेंटल क्लब है हमारे विद्यालय का, उसने स्कूल कैंपस से ही, अ, say no to polythene bags का, अ, कैंप या अभियान स्टार्ट किया, इनिशिएट किया। इनिशिएट करना मतलब कि शुरुआत करना। The main objective of this campaign was to make students and people aware of the bad effects of polythene bags on environment, human beings and animals. जो मुख्य उद्देश्य इस कैंपेन का था वो क्या था? To make students and people aware, यानी कि लोगों को और छात्रों को अवेयर करना जो दुष्प्रभाव है, बैड इफेक्ट्स है polythene bags के, किन पर, एनवायरनमेंट पर या फिर ह्यूमन बीइंग पर या फिर प्राणियों पर, जानवरों पर, animals. The SDM of the city led the campaign, यानी कि इस, अ, कैंपेन का नेतृत्व किसने किया? एसडीएम ने किया है सिटी के। Besides there were many elite member of society also present. इसके अलावा समाज के कई प्रबुद्ध लोग भी मौजूद थे। The program started with the motivational and informative lecture from our principal.
कि कार्यक्रम की शुरुआत हमारे प्रिंसिपल के द्वारा, हमारे प्राचार्य के द्वारा जो प्रेरणादायक और जानकारी प्रद बातों के साथ कार्यक्रम की शुरुआत हुई, यानी कि मोटिवेशनल और informative. He said that polythene is a non biodegradable product. उन्होंने बताया कि polythene एक नॉन बायोडिग्रेडेबल प्रोडक्ट है, यानी कि जे, जो पर्यावरण में अपघटित नहीं होता है। And it can not be eliminated from the environment, और इसको पर्यावरण से समाप्त नहीं किया जा सकता, यानी कि polythene एक बार बन गया तो उस इतनी आसानी से नष्ट होने वाला नहीं है। Polythene bags make the food item poisonous, कि polythene जो होती है, polythene के जो बैग होते हैं उनमें जो आप फूड आइटम रखते हो तो वो जहरीला हो जाता है। If the animal chew them, अगर जानवर इसे निगल लेते हैं, they go to their abdomen, वो उनके पेट में चली जाती है polythene, and cause them severe pain, उन्हें बहुत दर्द होता है, and most of time become a strong reason for their deaths, और अधिकतर समय उनकी मौत का सबसे बड़ा कारण polythene ही होता है। He further added that polythene bags cause sewerage problem and make the city ugly. उन्होंने आगे बताया कि polythene जो बैग होते हैं उनसे निकासी में प्रॉब्लम आती है और इससे जो हमारी सिटी है वो हमारी हमारा शहर गंदा होता है। निकासी में प्रॉब्लम आती है मतलब कि नालियों में अगर polythene रहती है तो फिर वो पानी आगे नहीं बढ़ पाता है। The 80% of the total garbage is made of polythene bags, कि जो टोटल जितना भी कचरा है उसका 80% polythene ही होती है या प्लास्टिक होता है। The chief guest in his speech said that people must use bags made of cloth, paper and jute, कि जो मुख्य अतिथि थे उन्होंने भी अपनी स्पीच में बताया कि लोगों को कपड़ों के बैग, पेपर के बैग या फिर रस्सियों के बैग उपयोग करना चाहिए। He admitted that law could not do much in that regard. उन्होंने स्वीकार किया कि नियम इस मामले में ज्यादा कुछ कर नहीं पाएंगे। The ban must come from within, ये जो प्रतिबंध है वो अंदर से आना चाहिए, यानी कि भले कितने ही नियम बना लो लोग नहीं मानेंगे, लेकिन अगर लोगों ने मन में ही ये बना लिया कि वो प्लास्टिक का यूज नहीं करेंगे तो कुछ हो सकता है। तो इसमें लिखा है the ban must come from within, यानी कि ये जो प्रतिबंध है ये हमें अंदर से लाना होगा। Then the chief guest administered the oath to the people that they would not use polybags.
उसके बाद मुख्य अतिथि ने सभी से शपथ भी सभी से, सभी ने सामूहिक तौर पर शपथ ली, मुख्य अतिथि ने दिलवाई और शपथ क्या थी कि that they would not use polybags, कि वो पॉलीथीन का उपयोग नहीं करेंगे। ओथ मतलब शपथ। After that all the students took out a rally carrying placards with various slogans in the city. इसके बाद जो सभी विद्यार्थी थे उन्होंने एक रैली निकाली और उनके हाथों में लकड़ी की तख्तियां थी जिन पर अनेक नारे लिखे हुए थे। प्लेकार्ड्स मतलब कि तख्ती और स्लोगन्स मतलब कि नारे। शहर में उन्होंने रैली निकाली। There was enthusiasm among them and the people of the city. Students में भी और शहर के लोगों में भी इसके प्रति बहुत जुनून दिखा। It seemed to be a very successful, और ये बहुत ही सफल कैंपेन प्रतीत हो रहा था। तो डियर स्टूडेंट्स, जो अभी नई रिपोर्ट आई है उसका भी मैंने आज आपको बता दिया है। और इसी तरह मेरे चैनल को लाइक करते रहें वीडियोस को, और चैनल को अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। थैंक्स।